ये एक बड़ी छोटी सी और प्यारी सी कविता है सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी हुई इसका शीर्षक है यह कदंब का पेड़ बड़े ही आसान सहज और सरलसे शब्द हैं तो शायद अर्थ बताने की भी आवशकता नहीं होगी और भावार्थ वो भी बड़ा सरलसा है मा और बेटे की बाचीत और बाचीत का केंदर क्या है कदंब का पेड़ कुछ तो खास बात है कदंब के पेड़ में कि कदंब का पेड़ यमना और कनहिया इन पर कितनी ही कविताएं लिखी गई है फिलहाल ये वाली सुनते हैं यह कदम्ब का पेड़ अगरमा होता यमना तीरे, मैं भी उस पर बैठ कनईया बनता धीरे धीरे. मैं भी उस पर बैठ कनईया बनता धीरे धीरे. ले देती यदि मुझे बांसुरी तुम दो पैसे वाली, किसी तरहा नीची हो जाती यह कदम्ब की डाली. तुम्हें नहीं कुछ कहता पर मैं चुपके चुपके आता, उस नीची डाली से अम्मा उंचे पर चड़ जाता. उस नीची डाली से अम्मा उंचे पर चड़ जाता. वहीं बैठ फिर बड़े मजे से मैं बासुरी बजाता. अम्मा उंचे के स्वर में तुम्हें बुलाता. सुन मेरी बनसी को मा तुम इतनी खुश हो जाती. मुझे देखने काम छोड़ कर तुम बाहर तक आती. तुमको आता देख बासुरी रख में चुप हो जाता. पत्तों में छिपकर धीरे से फिर बासुरी बजाता. गुस्सा होकर मुझे डाटती कहती नीचे आजा. पर जब मैं न उतरता हसकर कहती मुन्ना राजा. नीचे उतरो मेरे भहिया तुम्हे मिठाई दुंगी. नए खिलोने माखन मिसरी दूध मलाई दुंगी. बहुत बुलाने पर भी माजब नहीं उतर कर आता. मा तब मा का हिर्दय तुम्हारा बहुत विकल हो जाता. तुम आचल फैलाकर अम्मा वहीं पेड के नीचे. इश्वर से कुछ विनती करती बैठी आखें मीचे. तुम्हें ध्यान में लगी देख मैं धीरे धीरे आता और तुम्हारे फैले आचल के नीचे छिप जाता. तुम्हारे फैले आचल के नीचे छिप जाता. तुम घबराकर आँख खोलती परमा खुश हो जाती जब अपने मुन्ना राजा को गोदी में ही पाती. इसी तरह कुछ खेला करते हम तुम धीरे धीरे यह कदम्ब का पेड़ अगरमा होता यमना तीरे. इसी तरह कुछ खेला करते हम तुम धीरे धीरे यह कदम्ब का पेड़ अगरमा होता यमना तीरे. धन्यवाद.